हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, एनवीएस यानी नवोदय विद्यालय के अंदर जो lab attendant की वैकेंसी आई है, जिसका एग्जाम होने वाला है 9, 10, 11 मार्च में से कभी भी, तो आप लोगों के लिए मैं लगातार एमसीक्यू बैच लेकर के आया हूं। आप लोग जानते हैं, और आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट के अंदर हमारे वीडियोस अवेलेबल है। तो आप लोग जो है जल्दी से जल्दी इस बैच को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, ताकि आप लोगों को बेनिफिट मिल सके, अधिक से अधिक मैं क्लासेस लेकर के आ सकूं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है दोस्तों आज का हमारा, जो ये क्वेश्चन रहने वाले हैं ये बल, कार्य, शक्ति और ऊर्जा जो टॉपिक है उनसे संबंधित रहने वाले हैं। अब पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? यानी कि जो डायमेंशनल फॉर्मूलाज होते हैं वो कौन सी दो आपके फिजिकल क्वांटिटीज के लिए सेम नहीं है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो दो कौन कौन सी क्वांटिटीज है, तो हम क्या करेंगे, इन जो भी पेयर्स दे रखे हैं इन सभी के डायमेंशनल फॉर्मूलाज लिख लेते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें बल यानी कि फोर्स, तो फोर्स का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो होता है M L one T minus two. ठीक है, ऐसे ही अगर हम प्रेशर की बात करें यानी दाब की बात करें, तो इसका भी जो आपका डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो होता है M L minus one T minus two. ठीक है, तो बल का क्या है M L square M L T minus two, और आपके दाब का क्या है दोस्तों M L minus one T minus two. अब बल का तो यहाँ भी क्या होगा, यही होगा M L T minus two, और भार क्या होता है दोस्तों आपका डब्लू, वेट, वेट बराबर होता है एम इंटू जी। ठीक है, एम क्या होता है आपका, अरे एम का मतलब क्या है दोस्तों, एम का मतलब द्रव्यमान यानी एम आ जाएगा, और जी, जी क्या होता है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, ग्रेविटी एक्सेलरेशन यानी कि गुरुत्वीय त्वरण। अब त्वरण का जो है आपके क्या होता है एल टी माइनस टू, तो ये दोनों तो सेम है। ऐसे ही कार्य जो होता है वो होता है डब्लू बराबर एफ डॉट एस, और ऊर्जा जो है वो क्या होती है दोस्तों आपके, अरे काइनेटिक एनर्जी का लिखो चाहे पोटेंशियल एनर्जी का या किसी का भी लिख दो। अगर हम पोटेंशियल एनर्जी का लिखें तो होगा आपके एम जी एच के अकॉर्डिंग, तो ये और ये जब आप देखेंगे तो इक्वल आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एम जी किसका होगा, एफ का, और एस का यानी एच का, तो ये भी सेम आ रहे हैं। आवेग और संवेग भी आपके सेम होते हैं। हाँ, तो आपके आंसर हो जाएगा दोस्तों ए। क्यों? क्योंकि बल और दाब का जो विमीय सूत्र है वो अलग अलग है। बल का विमीय सूत्र क्या है, M L T minus two. दाब का विमीय सूत्र क्या है, M L minus one T minus two. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दो वेक्टर जिनका मान अलग है दो वेक्टर जिनका मान अलग है उनकी दिशा अलग होती है या उनके जो है परिणामी शून्य होते हैं या परिणामी शून्य नहीं हो सकता या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दो वेक्टर है जिनके मान अलग है, तो अलग है तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि दोनों के परि अगर जो आपके मान अलग अलग है यानी कि आपका परिणाम जो है वो अलग अलग है, दोनों का ही मैग्नीट्यूड अलग अलग है, तो इनका टोटल मैग्नीट्यूड कभी भी शून्य नहीं हो सकता, यानी रिजल्टेंट मैग्नीट्यूड जो है दो वेक्टर का शून्य नहीं हो सकता। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों आप लोगों के कि निम्नलिखित में कौन सी वेक्टर राशि है, यानी कि बल, चाल, ऊर्जा, तापमान में से सदिश राशि कौन सी है। तो सदिश राशि कौन सी होती है? वे राशियां होती है वेक्टर जिनके पास में आपके क्या हो दोस्तों, परिमाण भी हो यानी मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन यानी दिशा भी हो। ठीक है, तो निम्नलिखित में कौन सी वेक्टर राशि है? तो वेक्टर राशि कौन सी हो जाएगी? तो वेक्टर राशियों के उदाहरण मैंने बताए थे आपको, वेग है, बल है, त्वरण है, ये सब। तो बताओ वेक्टर राशि कौन सी हो जाएगी? बल। ऊर्जा के पास डायरेक्शन नहीं होती, तापमान के पास डायरेक्शन होती है बट इसका मैग्नीट्यूड जो है वो नहीं होता, और चाल के पास में डायरेक्शन नहीं होती। ठीक है, चलिए, और सॉरी तापमान के पास भी डायरेक्शन नहीं होती, टेम्परेचर डिफरेंस के पास होती है वो तो। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? तो सदिश राशि कौन नहीं है, सदिश राशि कौन सी नहीं है बताइए। अब सदिश राशि कौन सी नहीं होगी? जिसके पास में या तो डायरेक्शन नहीं होगी या मैग्नीट्यूड नहीं होगा। अब सदिश राशि कौन सी नहीं है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपका द्रव्यमान, क्योंकि द्रव्यमान के पास डायरेक्शन नहीं होती है, वेग के पास होती है, संवेग के पास होती है, कोणीय वेग के पास में डायरेक्शन होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और, और नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों आप लोगों के कि किस सदिश का परिमाण कभी नहीं हो सकता। तो किसी भी वेक्टर का जो परिमाण है दोस्तों वो नेगेटिव नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? नेगेटिव नहीं हो सकता है, क्योंकि हमेशा जो आपका परिमाण होगा वो पॉजिटिव होगा वेक्टर के लिए। समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अदिश राशि कौन है? तो अदिश राशि जिसके पास या तो डायरेक्शन नहीं होगी या मैग्नीट्यूड नहीं होगा। तो आपको बता दूं दोस्तों, बल आघूर्ण क्या है?
अरे भाई ये सदिश है क्योंकि इसके पास दोनों होते हैं। ऐसे ही संवेग आपका सदिश है क्योंकि इसके पास दोनों होता है, लेकिन आपके जो ऊर्जा है इसके पास डायरेक्शन नहीं होती है, तो दिशा नहीं होने के कारण अदिश राशि कौन सी हो जाएगी? ऊर्जा। समझ में आ गई बात? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अदिश एक मात्रा है, क्या है? मात्रा है जिसमें, अच्छा ये आपका यहाँ गलत छप गया है, अदिश एक प्रमात्रा या आप ये कह सकते हैं कि ये क्वांटिटी एक राशि है, ठीक है, जिसमें परिमाण होता है लेकिन क्या नहीं होता है, तो दिशा नहीं होती है। क्या नहीं होता है? दिशा नहीं होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी वायुमंडल को किस प्रकार पकड़े हुए है? तो जो पृथ्वी है वो वायुमंडल को किस कारण से पकड़ी हुई है? गुरुत्वाकर्षण के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, पृथ्वी का अपवर्तन के कारण या सूर्य के प्रभाव से? तो पृथ्वी जो है वायुमंडल को गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पकड़े हुए है, ठीक है। चलिए अब मैं थोड़ी सी इसके बारे में अगर बात करूं दोस्तों, तो वायुमंडल के गैस में जो आपके अणु हैं उनका ऊष्मीय वेग पलायन वेग से क्या होता है? कम होता है। क्या होता है? कम होता है। और उस वजह से पृथ्वी के जो गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर नहीं जा पाती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि पृथ्वी जो है वो वायुमंडल को अपनी ओर गुरुत्वाकर्षण से पकड़ी हुई है। साथ ही साथ पलायन वेग जो है दोस्तों आपका, पलायन, एक मिनट, पलायन वेग को, पलायन वेग कौन सा वेग? पलायन वेग, ये वो मिनिमम वेग होता है जिससे किसी वस्तु को फेंकने पर वह जो है आपके कहाँ चली जाती है, वापस पृथ्वी पर नहीं आ पाती है। या हम ये कह सकते हैं कि अगर हमने पलायन वेग से किसी वस्तु को फेंका है तो वह वस्तु जो है पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की लिमिट को भी पार कर जाती है। और ये होती है v बराबर under root two G R, ठीक है। तो पलायन वेग क्या होता है? Under root two G R. R क्या है? रेडियस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपके कि कार के स्टीयरिंग में शामिल है। जो कार है दोस्तों आपके, उस कार का जो स्टीयरिंग होता है उस स्टीयरिंग में क्या शामिल है? तो बताओ, एक बल, एक एकल बल नहीं, एक ही बल होता तो एक ही डायरेक्शन में कार चलती रहती है। हम तो जो है इसको घुमाते हैं तो वो दाएं बाएं घूमती है। दो बल जो एक ही दिशा में कार्य करते हैं, नहीं। दो बल जो अलग अलग रेखाओं पर तथा विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं, अरे सही है क्या?
नहीं, ठीक है। बलों का एक युग्म जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी लाइन पर कार्य करते हैं। क्यों? क्योंकि भाई साहब आपके स्टेयरिंग में कितनी होती है, एक ही डंडी होती है, उस स्टेयरिंग को घुमाया जाता है। तो दो बलों का एक युग्म होता है वहां पर जो विपरीत दिशाओं में लगता है। एक बार आप लेफ्ट साइड घुमा सकते हैं, एक बार राइट साइड घुमा सकते हैं, लेकिन लाइन ऑफ एक्शन यानी कि जो लाइन ऑफ एक्शन है वो तो आपकी कौन सी रहती है, लेकिन वो एक ही रहती है। तो ऑप्शन हो जाएगा डी आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए कि एक लड़के का भार पृथ्वी पर अगर 600 है, एक लड़का है उसका भार पृथ्वी पर कितना है, पृथ्वी पर 600 न्यूटन है। कितना है? 600 न्यूटन। और आप लोग जानते हैं कि अगर पृथ्वी पर, पृथ्वी पर आपका जो गुरुत्व त्वरण है वो मान लो जी है, तो यह चंद्रमा पर कितना हो जाता है? चंद्रमा पर हो जाता है one by six into G, यानी सिक्स टाइम कम हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार W है तो चंद्रमा पर हो जाएगा कितना? W by six. समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए तो अब पृथ्वी पर अगर 600 है, पृथ्वी पर कितना है? अरे भाई भार 600, तो चंद्रमा पर कितना हो जाएगा? तो चंद्रमा पर हो जाएगा one by six into six hundred, six से डिवाइड होगा तो आ जाएगा आपके हंड्रेड न्यूटन। यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। क्लियर है बात? लेकिन ये तो बात हो रही थी भार की, इसलिए ये हुआ चेंज। अगर इस जगह बात होती द्रव्यमान की, तो आपको बता दूं द्रव्यमान हमेशा हमेशा नियत रहता है, नियत रहता है। समझ में आ गई बात? तो जो आपका द्रव्यमान है वो किसी भी वस्तु का कहीं पर भी चेंज नहीं होता है, चाहे उसे चंद्रमा पर ले जाओ, चाहे मंगल ग्रह पर ले जाओ, चाहे आपके घर में ले जाओ, चाहे मेरे घर पे लेकर आ जाओ। समझ में आ गई बात? लेकिन चेंज होता है तो क्या चेंज होता है? भार चेंज होता है। क्यों? क्योंकि भार जो है दोस्तों आप लोगों के क्या होता है, डब्लू वेट इक्वल टू होता है एम जी, द्रव्यमान गुणा ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन या ग्रेविटी। समझ में आ गई बात? क्लियर है आपके? तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। समझ में आ गई बात? ये याद रखेंगे आप। तो W बराबर होता है एम जी। तो लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है, तो चंद्रमा पर भार कितना हो जाएगा? 6 टाइम कम हो जाएगा, यानी 100 न्यूटन हो जाएगा। समझ में आ गई बात? और अगर द्रव्यमान की बात करेगा तो वो हमेशा नियत रहेगा, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, कोई वस्तु अधिकतम भारशील होती है, कोई भी वस्तु जो है अधिकतम भारशील यानी अधिकतम भारशील यानी भार अधिकतम उसका कब होगा, तो कोई भी वस्तु अधिकतम भारशील जो होगी वो निर्वात के अंदर ही होगी। कहाँ पर होगी? निर्वात के अंदर ही वह जो है अधिकतम भारशील होगी। क्यों? क्योंकि देखिए किसी भी वस्तु का भार कितना होता है, अभी जस्ट बताया W इक्वल टू होता है एम जी। समझ में आ गई बात। अब देखिए इस वस्तु पर कार्य जो है अगर आपके क्या करे उत्प्रेषण बल कार्य करने लग जाए, यानी उत्प्रेषण बल, अगर इसके ऊपर उत्प्रेषण बल, एक मिनट, उत्प्रेषण बल जो है कार्य करने की दशा में तो क्या हो जाएगा, आभासी भार इसका कम हो जाता है। भाई जब आप जल में लेकर गए तो वहां उत्प्रेषण बल लगेगा जो नीचे से इसको ऊपर की ओर धकेलेगा, तो उस समय इसका आभासी भार कम हो जाता है। तो हम जल में तो कह नहीं सकते। समझ में आ गई बात। लेकिन आपके देखो भाई ये कहीं पर भी वायु में हो चाहे हाइड्रोजन में हो, सब जगह आपका एक अलग से बल तो लग रहा ही है। लेकिन अगर आप निर्वात में हो तो निर्वात में ना ही तो आपके पास में क्या है दोस्तों, ना ही तो आपके पास किसी चीज़ का विरोध है, ना ही और कोई अन्य चीज़ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी वस्तु का अधिकतम भार आपको कहाँ मिलेगा, निर्वात के अंदर मिलेगा। कहाँ पर मिलेगा? निर्वात में अधिकतम भार आपको देखने को मिलता है वस्तु का। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के लिए? बढ़े आगे की ओर। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर। तो बढ़ते हैं आगे की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपके कि न्यूटन प्रति किलोग्राम यानी न्यूटन पर केजी जो मात्रक है वो किसका है, बताओ। अरे ये चीजें मैं आपके सामने क्लियर कर चुका हूं इससे पहले भी, बताइए जल्दी से आप कि आपका जो है कहां पर होगा, बताइए बताइए जल्दी, अरे जल्दी से बताइए, कोई बता सकता है क्या? जल्दी बताओ, बताइए जल्दी से। तो न्यूटन प्रति किलोग्राम जो मात्रक है वो कहाँ किसका होता है? त्वरण का होता है। सर त्वरण का हमने तो आज तक मीटर की मीटर पर सेकंड स्क्वायर सुना था। अच्छा तो क्या फर्क पड़ता है, अभी देख तेरे को दिखा देता हूं कैसे आएगा। न्यूटन प्रति किलोग्राम जो है वो त्वरण का मात्रक कैसे आएगा, तो देखिए F बराबर होता है एम ए, होता है या नहीं। अब देखो तो A बराबर मैं लिख सकता हूं F अपॉन एम, और F क्या होता है बल, बल का मात्रक क्या है न्यूटन, और बट्टे में क्या है द्रव्यमान जिसका मात्रक होता है किलोग्राम। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि त्वरण का मात्रक होता है न्यूटन प्रति किलोग्राम। तो आपके त्वरण का मात्रक मिला या नहीं आपको मिल चुका होगा, ठीक है। अब देखिए आपके ऊष्मा हो, चाहे कार्य हो, चाहे ऊर्जा हो, तो उसका मात्रक तो क्या होता है, जूल होता है। समझ में आ गई बात। बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। और समता, अरे भाई समता का मतलब क्या है, समता का मतलब यहाँ पर कोई नहीं है। समता जो है किसकी समता की बात हो रही है, यहाँ कोई स्पष्ट इन्होंने बताया नहीं है, तो हम ये कह सकते हैं कि समता का अभी इसमें कोई मात्रक नहीं है। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें दोस्तों तो कह रहा है कि यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट घटा दी जाए, पृथ्वी की जो त्रिज्या है सौ थी मान लो, उसकी जगह अब हमने क्या कर दी, सौ से घटा करके 99 कर दी, तो जो आपका जी है उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, देखिए जी जो है इक्वल टू होता है आपके capital G capital M upon R square, ठीक है, ये याद रखना। अब यहाँ पर जो आपका ये जी है ये है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, इसकी वैल्यू मैं आपको तीन से चार बार बता चुका हूँ। आज आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इस कैपिटल जी का मतलब क्या है, इस कैपिटल जी की वैल्यू कितनी होती है। एम जो है दोस्तों आपका क्या होता है, द्रव्यमान, और आर जो है वो आपके क्या है दोस्तों, रेडियस। अब इन्होंने कहा कि अगर आपने त्रिज्या एक परसेंट घटा दी तो क्या होगा, जी का मान, देखो भाई त्रिज्या कम करोगे तो अल्टीमेटली जी का मान बढ़ेगा, क्या होगा, इंक्रीज होगा, क्योंकि G is inversely proportional to R square. मतलब जी अगर हम बढ़ाएंगे तो आर कम होगा, आर बढ़ाएंगे तो, अरे आर बढ़ाएंगे तो जी कम होगा, और अगर आर घटाएंगे तो जी बढ़ेगा। तो हम ये कहेंगे कि आर जैसे ही घटाया आपका ये बढ़ जाएगा। समझ में आ गई बात, क्या बढ़ जाएगा आपका, स्मॉल जी की वैल्यू बढ़ जाएगी, ग्रेविटी जो है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा कि पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार, देखो वही पीछे वाला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार 29.4 न्यूटन है तो उसका द्रव्यमान कितना होगा। अरे भार यानी W बराबर होता है एम जी, W दे दिया आपको 29.4 बराबर हो जाएगा m इंटू जी। जी की वैल्यू आप ले सकते हो 9.8 या फिर 10, लेकिन 9.8 लोगे तो ये स्पष्ट कट रहा है तो मैं 9.8 लूँगा, तो m बराबर कितना आएगा, देखो पॉइंट से पॉइंट उड़ेगा और आठ तिया यानी कि लगभग m बराबर आ जाएगा थ्री के जी। समझ में आ गई बात। तो वस्तु का द्रव्यमान तो है तीन किलोग्राम, लेकिन वस्तु का भार कितना था 29.4। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के बात ये। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो क्या है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक बल 0.5 किलोग्राम के पिंड में 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, तो बल का मान होगा। एक बल है, क्या है, एक फोर्स है हमारे पास, बल है जो क्या कर रहा है, एक बल हमारे पाँच जीरो पॉइंट पाँच किलोग्राम का पिंड है, तो देखो एम दे दिया जीरो पॉइंट फाइव के जी, ठीक, और त्वरण यानी एक्सेलरेशन दे दिया ten metre per second square. मुझे निकालना है एफ, तो एफ बराबर होता है एम इंटू ए, एम की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव, ए की वैल्यू टेन, मल्टीप्लाई करते ही आ गया five newton, option number A, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही आपसे एनवीएस में तो ऐसे ही पूछे जाएंगे। हाँ, lab assistant जो rajasthan वाला है उसमें ऐसे नहीं पूछे जाएंगे, उसमें थोड़ा सा लेवल अप रहेगा, ठीक है, और उसमें तो ये सिलेबस में भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक गेंद ऊंचाई पर, एच ऊंचाई पर विराम की स्थिति से, क्या पूछा देखो, एक गेंद ऊंचाई एच पर विराम की स्थिति से फर्श पर गिरती है। तो इसके लिए थोड़ा सा हम अच्छे से करेंगे, ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन लिया, हालांकि इस इतने ज़्यादा डीप में नहीं पूछेंगे, मतलब इतना लेंथी, फिर भी एक हम प्रैक्टिस करें ताकि हमारे जो है अगर पूछ भी लिया जाए या थोड़ा सा भी टफ पेपर बने तो हम उसको हैंडल कर पाएँ, तब हमें बाद में ये रोना नहीं पड़े कि हमारे तो पेपर टफ आ गया था। आ सकता है ना भाई पेपर टफ, इसमें क्या है। देखो तो अब हम क्या करेंगे कि मान लो ये एक गेंद है, यहाँ से यहाँ की ये जो ऊंचाई है ये मान लो कितनी है एच, विराम अवस्था से गिर रही है, मतलब पहले ये जीरो में थी, फिर बाद में ये गिरना स्टार्ट होती है और फिर ये यहाँ टकराई होगी, गिरती है, तो ऊंचाई H point four, H by four यानी वापस से ये इसकी वन फोर्थ तक उछलती है। तो गेंद तथा फर्श के बीच प्रत्यावस्थान गुणांक है। क्या पूछ रहा है, प्रत्यावस्था गुणांक। अब ये मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो प्रत्यावस्था गुणांक होता है यानी इलास्टिसिटी कांस्टेंट आपसे पूछा जा रहा है, जो कि आपके रोटेशनल और आप जो काइनेमेटिक्स वाला चैप्टर पढ़ते हैं उन दोनों के बीच में आपका ये कॉन्सेप्ट आता है कि टकराने पर जो है आपके क्या होता है। समझ में आ गई बात। चलिए तो मैं इसको जो है आपको बता दूं पहले ही कि इलास्टिसिटी या प्रत्यावस्थान गुणांक का मतलब क्या होता है। तो इसका मतलब ये होता है कि टकराने के बाद में, सॉरी, टकराने के पश्चात आपका वेग कितना है और टकराने के पूर्व आपके वेग जो है कितना था, उन दोनों का अनुपात क्या कहलाता है, ई, और जिसे कहते हैं प्रत्यावस्थान गुणांक। तो हमारे को निकालना क्या है, हमारे को you and we की वैल्यू निकालनी है। समझ में आ गई बात। चलिए अब देखिए दोस्तों, अगर हमारे पास हमें जो है h दे रखा है, हमारे पास में u है, हमें v निकालना है, तो हमारे पास t नहीं है ना, तो हम न्यूटन के समीकरण के अनुसार थर्ड जो है v स्क्वायर बराबर u square plus two G H का उपयोग करेंगे। V स्क्वायर हमें निकालना है, u हमें बोल दिया है कि विराम की स्थिति से यानी zero plus two into G into H ही रहेगा, तो v बराबर हो गया under root two G H. ये वो वेलोसिटी है जब वो यहाँ टकराई होगी, यहाँ टकराई होगी ना, तब इसकी वेलोसिटी इतनी थी, कितनी, v बराबर under root two G H. अब जब ये इतना टकराने के बाद वापस h बाय फोर पर गई, तो यहाँ वापस से इसकी फाइनल वेलोसिटी कहीं ना कहीं जीरो हुई होगी, तभी तो जीरो होने के बाद ये वापस नीचे आई है। तो यहाँ वापस से इक्वेशन लगाएंगे, v स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर प्लस, देखो अब क्या होता है दोस्तों, अगर नीचे वाले को आप पॉजिटिव ले रहे हो तो जब वस्तु ऊपर जा रही है तो आपको g नेगेटिव लेना होता है, तो minus two G H, in final velocity इसमें जीरो हो रही है, इनिशियल वेलोसिटी आपकी अब जो है ये वाली हो जाएगी, तो आप इसको पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, U square minus two G और एच बाय फोर तक जा रहा है यानी ये टू, तो u बराबर क्या आ जाएगा आपके पास में under root G H upon में टू। ये आ गया u की वैल्यू और ये हमारे पास v की वैल्यू तो पहले ही आ चुकी थी। तो इसका एक मिनट, इस u का और v का जो रेशियो होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो हम यहाँ से रेशियो अगर निकालेंगे तो e बराबर आएगा आपके पास वन बाय टू। क्यों, देख लो भाई, स्पष्ट ही दिख रहा है कि u क्या है, अंडर रूट टू जी है, तो ये तो कट जाएगा, ऊपर आ जाएगा अंडर रूट टू अपॉन में आ जाएगा अंडर रूट टू, ये कटेगा तो ये बन जाएगा one upon under root two into one upon under root two, under root two into under root two हो जाता है टू, तो ई बराबर हो जाएगा वन अपॉन टू। तो प्रत्यावस्थान गुणांक क्या होता है कि आपके टकराने के पहले उसका वेग कितना था, टकराने के बाद उसका वेग कितना है, उन दोनों का जो रेशियो होता है उसे हम कहते हैं प्रत्यावस्थान गुणांक, जिसे ई से रिप्रेजेंट किया जाता है। और हमने जो है यहाँ दो केस लगाए, पहले वस्तु ऊपर से नीचे आई, फिर नीचे से टकराकर वापस ऊपर गई, दोनों ही बार हमने जो है न्यूटन के थर्ड समीकरण, गति का जो तीसरा समीकरण दिया गया है we square बराबर U square plus two G H, उसी का उपयोग किया, हमारा आंसर आ गया। ठीक है, चलिए बढ़े अब आगे की ओर, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक थोड़ा सा बड़ा लिया है ये क्वेश्चन मैंने, और आपको जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करना है। इसमें पूछा जा रहा है आपसे कि आपके पास एक एलिवेटर जिसका वजन है 600 किलोग्राम और 4.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से एक केबल द्वारा ऊपर की ओर खींचा जाता है, तो केबल का तनाव लगभग है। तो क्या कह रहा है कि एक आपका एलिवेटर है, क्या है आपका एक एलिवेटर है जिसका वजन है कितना, उसका वजन है 600 किलोग्राम, जिसे एक केबल के द्वारा ऊपर की ओर खींचा जा रहा है। त्वरण कितना है ऊपर खींचने का, तो त्वरण है 4.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आपको बताना है कि जो ये केबल थी इसके अंदर तनाव कितना है। अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि जो तनाव आपका जो ये केबल है ये जो नीचे की ओर खींचेगा तो इसमें कितना बल लगेगा। समझ में आ गई बात। तो देखिए दोस्तों, आपके पास में ये आपका मान लो एलिवेटर है जो 600 किलोग्राम का है, इसमें नीचे की ओर आपको पता है गुरुत्वाकर्षण बल आपका लग रहा होगा mg, ठीक है, और इसको जो है ऊपर की ओर कौन खींच रहा है, आपके केबल, यानी ऊपर लग रहा है आपके तनाव, नीचे लग रहा है गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है। तो आपका ऊपर की ओर बल कितना लग रहा है टी, नीचे क्या लग रहा है mg, और ऊपर ज़्यादा खींचा खींच रहे हैं मतलब ऊपर वाला बल ज़्यादा ही होगा, तो ऊपर वाला माइनस नीचे वाला बल, और बल बराबर क्या होता है एम ए। तो ये हो गई आपकी equation T minus M G बराबर एम ए, ठीक है। एम ए क्यों लिया इक्वल में, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि एफ बराबर होता है एम ए, तो हम पहले नेट फोर्स निकालेंगे इस एलिवेटर के ऊपर। तो नेट फोर्स कितना लग रहा है टी माइनस एम जी, और वो इक्वल हो जाएगा एम ए के। अब वैल्यू पुट कर दीजिए, टी तो आपको निकालना है, 600 आपका इसका वजन था, जी की वैल्यू आप जो है 9.8 लें चाहे 10 लें, मैं 9.8 ले लेता हूँ, बराबर हो जाएगा वापस क्या 600 गुणा ए, ए कितना है फोर पॉइंट फोर पॉइंट नाइन, तो टी बराबर हो जाएगा आपके 600 तो आ जाएगा कॉमन, और 9.8 प्लस 4.9 ये आपका दोनों जुड़ करके बन जाएंगे 600 गुणा ये 9 और 4 13, 13 और पॉइंट सत्रह ये, तो ये हो जाएगा लगभग आपके 14.7 और ये कितना आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से लगभग ये आएगा आपके 9000 न्यूटन के आसपास, क्योंकि चौदह पंजे, अरे देखो चौदह पंजे छः से आप मल्टीप्लाई कर दो, छः सौ और छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस, यानी लगभग आठ हज़ार चार सौ और फिर पॉइंट सेवन और, तो लगभग नौ हज़ार के आसपास आपका इसका आंसर आने वाला है। तो 9000 न्यूटन जो है इसका आंसर हो जाएगा। यानी जो केबल इसको ऊपर की ओर खींच रही है ना, उस केबल के ऊपर लगभग 9000 न्यूटन का बल लग रहा है। इतने बल से उस केबल को ऊपर खींचना पड़ रहा है। समझ में आ गई बात? ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर, और अब दोस्तों मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज का ये वीडियो थोड़ा सा छोटा रख रहा हूँ, लेकिन अगर आप लोगों को वीडियो में मज़ा आ रहा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों। व्यूज़ कम आएंगे तो फिर वापस से हम इस क्लास को बंद कर दूंगा, तो आपको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करिए, तभी हमें मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।